ग्रेटन वेटा के थाना विश्रक पुलिस के हाथ एक ऐसा गिरोव लगा है जो कवाड़ी व्यापारियों को कवाड़ा दिलाने के नाम पर ले जाते थे और रास्ते में चाय पानी या कोल ड्रिंक में नशीला पदार्थ मिलाकर नशा कराने के बाद लूट पार्ट कर लिया करते थे अना विश्रक पुलिस ने A.C.E. गोल चकर से चेकिंग के दोरान इन दोनों को गिरफतार कर लिया और पूछता इस क्या तो इन्हों ने अपने दोरा दी गई घटनों के बारे में जानकारी पुलिस को दी इनके कबजे से पुलिस ने दो मुबाइल लूटे हुए पुलिस की गिरफ्त में खड़ा है आरोपी मदन और इसकी एक महला साथी को आज सुबह करीब आठ बजे चेकिंग के दोरान A.C.E. गोल चकर से गिरफतार किया गया है दरसल बीते दस जनवरी को थाना विश्रक में एक स्क्रेप व्यापारी दोराग्यां दो लोगों पर पायार दर्च करवाई गई थी जिसमें उसने बताया था कि इन आरोपियों ने कबाड़ा दिलाने के नाम पर गुलाया और रास्ते में चाय में नशीला पदार्थ मिला कर मुझे पिलाया और नशा होने के बाद मुझसे 50,000 रुपी रूप पर फराग हो गया तो ही पुलि इसमें एक बिहार का यूवक्ष है और यूवक्ती जो है वो खुरजा के रहने वाली है ये लोग के व्यपारियों को फोन करके अपने आपको एक व्यपारि बता के उसे गुमराह करके अपने पास बोलाते थे और दोके से चाय में या कोल्डरिंग पे एक सोने की दवा, न पूलिस के इंक्वाइरी में और क्या कुछ निकला है इनके गिरों में कुछ और लोग शामिल थे और कहां कहां और कहीं बारदाते की हैं क्या है प्रथम दिश्टेया पूछ थाच में इन लोगों ने स्विकारा है कि दिल्ली में भी नोंने बारदात को अंजाम दिया है इस बारे में हम दिल्ली पुलिस संपर्ग साथ के और चानबीन करेंगे बाकि इनका गैंग में और लोग है या नहीं है इसके भी तक्तिश चारी है